भारत का मिशन चंद्रयान टू भले ही चंद्रमा के धरातल पर उतरने से चूग गया हो लेकिन विश्व भर में हो रही इस मिशन को लेकर भारत की सराहना किसी से भी छिपी नहीं है सोशल मीडिया से लेकर विश्व भर के देशों के अख़बारों, टेलिविजनों और सोशल साइट्स पर भारत के इस कठिन मिशन तथा इसरों के विग्यानिकों की जम कर सराहना की जा रही है ऐसे अफसरों पर हर बार की तरह तर्क हीन प्रतिक्रिया देने वाला एक मात्र पाकिस्तान ही ऐसा देश है जिसको ये बिलकुल रास नहीं आई पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इमरान खान की सरकार में विग्यान और तक्नीक मंत्री चौधरी फवाद हुसेन ने चंद्रियान टू को लेकर कुछ बेतुके ट्वीट किये थे कि इसके बाद सोशल मीडिया पर उनकी जम कर क्लास ली गई इतना ही नहीं फवाद हुसेन को उनके ही अपने देश के लोगों ने उनकी ठीक से फजीहत कर दी पाकिस्तान के लोगों ने फवाद हुसेन को लतार लगाते हुए कई सवाल पूछे किसी ने भारत की तारीफ करते हुए ये कहा कि भारत ऐसी बड़ी चीज़ें तो कर रहा है जो आपकी आउकाद से कहीं जादा बाहर है तो वहीं कुछ लोगों ने फवाद हुसेन को कांक चोड, इठला और इमरान खान का चमचा जैसे शब्द कहे चंद्रयान 2 मिशन पर दुनिया भर की नजरे डिकी थी और इसकी सबसे बड़ी वज़ा ये भी थी कि भारत के वेक्यानिकों ने चांद के सबसे कठिन हिस्से साउथ पोल पर उतरने की योचना बनाई थी यदि भारत इसमें सफल हो जाता तो साउथ पोल के हिस्से में अपने यान को उतारने वाला विश्व का पहला देश बन जाता इसरो का मिशन चंद्रयान 2 भले ही इतिहास बनाने से चूग गया हो लेकिन विश्व भर में विक्यानिकों को मिल रही इतनी सरहाना को देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत के विक्यानिक आने वाले समय में ऐसे कई इतिहास बनाएंगे